नमस्कार मित्रों, आज मैं आप लोग के सामने Diksha TPD Intermediate Course - 1 के सारे आकलनों का आंसर लेके आया हूँ। आप वीडियो को देख देख कर अपने सारे आकलन को कीजिए और सभी के जवाब सही करें। 10 में 10 अंक प्राप्त होंगे और आपका जो रिजल्ट है वो बेहतर होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। भाग एक खोज आकलन, इस एरो को बटन को दबा के हम लोग आगे बढ़ेंगे। स्वाति ने बच्चों को बराबर समूहों में वस्तुओं को बांटने के लिए ये सवाल दिए। इनमें से वे सवाल चुने जो इस उद्देश्य के लिए सही रहेंगे। तो इसका आप हुसैना को 24 बर्फियाँ 6 डिब्बों में भरनी है। हर डिब्बे में बराबर बर्फियाँ होनी चाहिए। हर एक डिब्बे में कितनी बर्फी होगी, इसको आप लोग छू दीजिए और सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है दूसरा, मैरी ने प्रश्न एक में दिए गए सवालों के कुछ इस तरह हल किए। तो इसका आंसर होगा बराबर समूह में बांटने की समझ। सबमिट बटन को क्लिक करके आगे बढ़ें। अगला क्वेश्चन है, आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 3 में एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो इसका आंसर है गुना और भाग के संबंध में समझ पर काम करना। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो इसमें है 8 जनों के एक परिवार में एक महीने में 72 किलो दाल इस्तेमाल होता है। परिवार का हर सदस्य कितने किलो दाल इस्तेमाल करता है? इसको छूकर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। पीटर ने, तो पीटर ने क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। इसका आंसर होगा भाज्य और भाजक को पहचानने में। आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं, तो इसमें क्वेश्चन नंबर 6 में एक से अधिक विकल्प होगा ऑप्शन 3 और 4। प्रक्रिया के आधार पर चिन्हों को इस्तेमाल कर पाएंगे और मानक विधि की ओर बढ़ पाएंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 में आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो घ-, घटा गुना बराबर समूह में बांटने को क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 में आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं, तो इसमें होगा बच्चे अलग-अलग तरीके सीखेंगे और तीसरा ऑप्शन अपनी सोच बताने के मौके मिलेंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 का होगा शेष और बिना शेष के सवाल साथ में दे ताकि बच्चों की पूरी समझ बने। सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। अगला है जोड़ घटा और गुना में प्रक्रिया, तो एक ही विकल्प चुन सकते हैं, इसमें हल में कम से कम चरण हो।
अगला है सुनने के कौशल, एक जरूरी समझ आकलन। तो इसको हम लोग करेंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर पहला है, आप क्वेश्चन इसमें हम नहीं पढ़ रहे हैं, केवल आंसर बता रहे हैं। इसमें एक विकल्प चुनना है कि एक से अधिक विकल्प चुनना है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए क्वेश्चन नहीं पढ़ रहे हैं, सीधे आंसर बता रहे हैं आप लोग को। तो आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ सही है। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर दो में ऑप्शन बच्चों को विद्यालय में आने से पहले ही सुनने का अच्छा अनुभव होता है। फिर ऑप्शन दो, सुनना एक प्राकृतिक प्रक्रिया, और ऑप्शन तीन, सुनना भाषा के बाकी कौशल को सीखने की नींव रखता है। इन तीनों को छूकर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन में आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो सुनते हुए मुख्य शब्दों पर ध्यान देना, ऑप्शन दो और ऑप्शन तीन सही है। क्वेश्चन नंबर चार, आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं में पंचतंत्र की कहानी सुनना और कक्षाओं में कविताओं का महत्व जैसे विषय पर किसी अध्यापक का साक्षात्कार सुनना सही है। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच में आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो इसका आंसर है किसी प्रयोग को करने के विधि को सुनना। क्वेश्चन नंबर छः, आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं, इसमें चारों ऑप्शन सही है। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सात में आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हो, तो इसमें पहला को छोड़कर दूसरा, तीसरा और चौथा विकल्प सही है। सबमिट पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ में पहला को छोड़कर दूसरा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर नौ, आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो इसका आंसर है ताकि बच्चे कहानी को सुनने से पहले और सुनने के दौरान अंदाजा लगाएं। क्वेश्चन नंबर दस में ऑप्शन पहला, ऑप्शन दूसरा और ऑप्शन चौथा सही है। अगला है भिन्नात्मक शिक्षण आकलन। क्वेश्चन नंबर पहला, तो आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं, इसमें से ऑप्शन दूसरा और तीसरा सही है। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर दो में आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं, इसमें पहला ऑप्शन सही है, सीखने के लिए अलग अनुभव प्रदान करें। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। भिन्नात्मक शिक्षण का एक उदाहरण है, तो इसमें दूसरा आंसर सही है, पाठ को बच्चों के सीखने के तरीकों के अनुकूल बनाना। क्वेश्चन नंबर चार का दूसरा ऑप्शन सही है, कक्षा में सिर्फ एक ही प्रकार के बच्चों को सीखने में सफलता मिल पाएगी। क्वेश्चन नंबर पाँच, एक ही विकल्प चुन सकते हैं, तो इसमें भौमिक जी सही है, ऑप्शन तीन। सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर छः का आंसर चौथा ऑप्शन है, इनमें से कोई भी न्यूनतम अवस्था नहीं है। क्वेश्चन नंबर सात में दूसरा ऑप्शन सही है, सामाजिक परिवेश। क्वेश्चन नंबर आठ में दूसरा ऑप्शन शिक्षण प्रक्रिया सही है। क्वेश्चन नंबर नौ में दूसरा, चौथा और पांचवा ऑप्शन सही है। तो इसको छू के हम लोग सबमिट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अब क्वेश्चन नंबर दस में आंसर होगा नहीं, सबमिट पर क्लिक करेंगे और इस तरह हम लोग दस में दस अंक प्राप्त कर लेंगे। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कोई दिक्कत हो तो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।